इस घर को लगबग सौ साल हो गए और यह हमारा ना कल्चिरल घर है मतलब वेर रियू फ्रोम रसिया अब जगह बढ़ों का अश्रिवाद लिया जाता है बढ़ों को पहला पूछा जाता है कि घरों के ऐसे दिवार हो पे ना ऐसे चेट करे जाते जाते तो होगी एक नई दिन की शुरुवात अभी अपने गाउं से और अपने घर से फिलाला जना मस्ट धूप लगी विया मस्ट मोसम है और आज बहुत स्पेशल डे भी हमारे गाउं के लिए तो अभी आगे बताएंगे क्यों है स्पेशल डे बखी आज के दिन को सुरू करता है और एक नय व्लोग क अच्छा तो ताई की उसी चीज के लिए प्रफेशन चल रही है जिस चीज का न में बता रहा हूं कि आज श्पेशल दिन है तो वह आगे बताएंगे अभी गाउं में जाना मुझे पहले हम नास्ता कल देते हैं मेदा गुड मॉनिंग और मेदा आज हमें बहुत सारे तो बसकी तो पेड़ से चीख के कौन आता है तब इतना मोटा बजन मत रख कम कर इस बजन को एटायरों को कम कर अंटी की तारी अरे कहां फिट है घर की फिट है बस अभी ऐसे बोलो जुक्के देखो कुछ नहीं होता है तो यह अपना थेला भी रेडी हो गया तो देखो सबने ना ऐसे थेले पकड़े रहता है ऐसे थोड़ा थोड़ा ना हर परिवार से चावल जो सबजी और तेल वगरा जाता है तो अब हम लोग घर से निकल गए हैं और आज हमारे गाउं में है गौंजी गौंजी क्या होता है कि हमारे गाउं में गाउं की सुरक्षा के लिए पूजा पार्ट होती है पंचायत होती है और हमारे गाउं की जहां-जहां सीमाएं होती है वहां वहां पे पूजा पार्ट करके साइन लगाते हैं मतलब जहां-जहां बॉंडरी होती है वहां पे लगाते हैं तो इससे ग वह लेके जा रहे हैं सब लोग कि यह जो हम लेकर आज डर से यहां न पहला यह तो यह यहां एकठा करना है तो अभी में एकपने पहुंच रहे हो और इसंट साम साथ काम करें बुझरग लोग जो हैं उनका काम होता है और हम जो जवान जवान होते हैं वो सब जैसे सतीज है तो हम सब बैटे रहते हैं और दिन बर आज इसे ही बैटे रहे हैं यहां पर हमारे बुड़ा लोग दादा के पापा लोग रहेंगे तो उनका ना यहां पर यह घर था तब यहां पर ना काफी परिवार भी कमी थे तो इसी अरांट में रहते तो यहीं पर सब लोग रहते थे फिर जाके ना पूरा गाउं फैलते गया कुछ इस तरह गए कुछ उस तरफ गए कुछ हम से पीछे की साइड में कि आखी जो हमारा में गाउं थो यहीं पर यूंका दो अब यहां पर ऑनुरों this time में अबहुत पूजा चल रहे है और हम थोड़ा गाउं कि इस इस जयसे यहां पर घर होती है यहांप मस्ट फोटो पूरा पर बराम्दा होता था ऐसा कुछ है मतलब बरामदा है और यहां देखो यह मदुमक्खी पालने के लिए ऐसे रखे हुए हैं तो इन घरों में ना स्पेस थोड़ सा कम होता था और जगह भी लोगों पास बजट भी उतना ज्यादा नहीं होता था पूराने डाइम पर तो इस मतलब ऐसे यूटलाइज करते हैं हर चीज से हर चीज को फाइदा देखते थे हर चीज जहां पर कुछ चीज रखने के लिए मतलब मिस्यूज कहीं नहीं करते थे इन घरों को बनाने में जैसे यह जो बरांदर डाइब का है इसके अलमारिया खोली हुए इसके उपर भी ना यहां पर कुछ समान रखने के लिए इस टिक वगएर रखी में तो हर चीज का यूज किया जाता था और इनको बोलते हैं खत्रे खत्रे मतलब डें इस टाइम पर तो इन चीजों के लिए यह इस पेस कम रखा जाता है और घरों के ऐसे दिवार पर ना ऐसे चेत करे जाते जाते जिससे मधुमक्या मैटे और अराम से सहद मिल जाए तो एक चेत यहां पर एक चेत यहां पर तो ऐसे करे रहते तो यह भी रोजगार का एक को पंदरा बोलता है कि हमारा ढालता रिदर जाओं का पंदरा अ यहां पर आबें अभी आएंगा जा सुबू एक तो ले ले लेकिया कमबली लेगा नहीं तर जाई कमबली जेब अबाजी यो फूरी पगड़ता प्रोल कानो है अब आप आइ यह जिर्ए सुर्ण एप स्रुली आप रा जो कानो तो अभी जो यहां पर आठ पेटिया तयार करी गए और आठ लकडी के जैसे यह किले वो बोलता हैं इनको और इनी को बांटरी पर लगाएंगे तो यह आठ लड़के लेके जाते हैं आठ लड़के सुबह स्लेक्टेड हो गए थे किनो कौन-कौन जाएगा तो वह अभी कौन्टरी पर एक पेटी छोड़के आएंगे है कि अरध जो यह पुझा इस यहां मन्दिरों में के जाना आए जो हमारे हम यहां मंके जाना है हम Pizza है तो सारी जगह इसका लेकर जाना कि तो सहाहिब यही कारान है कि हमारे जय सो न देव भूमी उत्राखन्द के नाम से जाना जाता है यहाँ पर हर बार हर चीज में पहले भगवान को पहला स्थान दिया जाता है आज भी जब हमारे गाउं में ऐसी पूझा थी वहाँ पर भी भगवान की आर्थी करीगी और भगवान के नाम पर ही पूरी बांडरी पर घेरावारी करी गई इससे भी बहुत और आपने भी ऐसा अगर कभी देखा ऐसा कभी गाउं में सुना है तो हमें जरूर बताएगा कि काई कैसा एक्सपीरियंस रहा और यहां से आपको अपना गाउं दिखाते हैं यहां से भी क्लियर दिख जाता है तो यह है और हमारे गाउं में आज भी सब लोग परिवार की तरह मिलके रहता है देखो इतना बड़ा आईजन किया गया तो सब लोग अपने घरों से एक-एक जना मिलके आए हैं और सब साथ में मिलके काम कर रहे हैं ऐसा नहीं कि तू देख ले तू देख सब कभी भी नहीं होता हर काम सब जगे मिलके काम होता है सब जगे बड़ों का अश्रिवाद लिया जाता है बड़ों को पहला पूछा जाता है कि कैसा कैसा करके आगे क्या काम किया जाएगा और उन्हीं की तरह उन्हीं की तरीके से नहीं जरने से जलती है और हमें भी कुछ सीखने को मिलता है से कभ रुप से रशीडेब रुप से लए रुप साथ आव अजयाद करें दो तो आज हम लगवग काम पूरा गया और अब हमें पूरण समानना अपने पशयादी भावन में रखना है और आकास में संड्रय काना कर अड्रीम बारिश भी आहले और अब जागे जो हमने काम पूरा ओ खाना बनाया था अब वो खाना खाना और उसके बाद सब की छुट्टी तो अपना सब काम पूरे हो गया और अब हम यह जो भी समान वहां पर लेके गए थे अपने पंचाइती भावन से तो वह सब अब है रिपन करता है इंको सूत समेच वापस करना है यह आप दे दिया और रिफंड में प्रसाद की रूपय मिलता है और वह लेके मैं घर पर आ गया हूँ बाकि अभी आज का दिन ऐसा कुछता तो आपको कैसा लगा हमारा कल्चा चुरू हमें कमेंट में बताएगा और फिर आज की व्लोग को यहीं पर एंड करते है फिर मिलता है आप से ने व्लो हमें आज झाल आको कि क्यास का दोग्य हरा है इंड आब करते हैं आपको के वके है टर आतFirstím कि है घूरा है है वहा में की अलाओा法ू है हैं एंड आप थार आपर वहाँ है